Hello students, good morning. तो स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है रिचा। आज हम डिस्कस करेंगे विलोम शब्दों के बारे में। चालीस विलोम शब्द होंगे जो कि आपने जनरली सुने नहीं होंगे। कुछ ऐसे विलोम शब्द के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहती हूँ कि हमारा HP Allied का Online Batch फाइव सत्ताईस नवंबर से शुरू हो रहा है। तो इसमें रजिस्ट्रेशन कराने के लिए आप लोग को निम्बस कैरियर ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा आ, या आप इस नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हो। ये ऐप का लिंक जो है उसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। तो ये भी आपको फोर्टी परसेंट डिस्काउंट में भी मिलेगा। तो आ जाते हैं हम अपने टॉपिक पे। तो विलोम शब्द जनरली काफ़ी कुछ ऐसे विलोम शब्द होते हैं जि, जिनके बारे में हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन आज हम जो है कुछ ऐसे विलोम शब्दों के बारे में जानेंगे जो कि आपने कभी पढ़े नहीं होंगे ज़्यादातर। और तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस वीडियो को एंड तक देखें। तो चलते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन पे। आवर्चीन का सही विलोम शब्द क्या है? पुराचीन, समीचीन, नवीन या सनातन? तो यहाँ पे देखो आवर्चीन का मतलब क्या होता है। आवर्चीन जो है ऐसा शब्द आपने नहीं सुना होगा। आवर्चीन का मतलब होता है नया, ठीक है। तो यहाँ पे नए का जो अर्थ होगा क्या होगा, मतलब उल्टा क्या होगा, पुराना, ठीक है। तो पुराने को हम क्या बोलते हैं संस्कृत की भाषा में या दूसरी दूसरे शब्द में पुराचीन। तो यहाँ पे पुराचीन का मतलब होता है पुराना और आवर्चीन का मतलब होता है नया, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो होगा हमारा सही होगा। अगर यहाँ पे बाई चांस प्राचीन दिया रहता, प्राचीन ऑप्शन दिया रहता तो वो भी सही होगा, ठीक है। आवर्चीन जो है, आवर्चीन का उल्टा प्राचीन भी होगा और पुराचीन भी होगा, क्योंकि दोनों का मीनिंग सेम है, ठीक है। फिर अब चलते हैं हम अपने दूसरे क्वेश्चन पे। शोषक का विपरीतार्थक शब्द चुनना है हमें, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ऑप्शन डाल देती हूँ। शोषक का मतलब क्या होता है? शोषण करने वाला, ठीक है। तो शोषक का जो उल्टा क्या होगा? ऑप्शन सी, पोषक, ठीक है। पोषण करने वाला, किसी की रक्षा करने वाला, ठीक है, देखभाल करने वाला, तो उसको क्या बोलते हैं? पोषक बोलते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो होगा वो हमारा सही होगा। फिर चलते हैं हम अपने तीसरे क्वेश्चन पे। प्रसारण का विलोम शब्द क्या होगा?
आरक्षण, प्रतिपादन, आकुंचन या संदर्शन। तो देखो यहाँ पे प्रसारण, प्रसार करना, प्रसार करना मतलब कि किसी को फैलाना, किसी चीज को या किसी चीज का प्रसार करना। तो प्रसारण का जब उल्टा हम देखेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन सी आकुंचन, ठीक है। आकुंचन का मतलब होता है समेट लेना, किसी चीज को सिकोड़ देना, ठीक है। तो यहाँ पे आकुंचन जो होगा हमारा सही ऑप्शन होगा। फिर चलते हैं हम चौथे क्वेश्चन पे। निरपेक्ष का सही विलोम शब्द क्या है? प्रत्यक्ष, परोक्ष, सापेक्ष या प्रतिपक्ष। तो देखो आ, निरपेक्ष का मतलब कि जहां पे किसी से कोई अपेक्षा ना रखी जाए, ठीक है। तो निरपेक्ष का जो उल्टा होगा वहां वो होगा सापेक्ष, जहां पे अपेक्षाएं हों, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो होगा हमारा वो सही होगा। फिर चलते हैं हम पांचवें क्वेश्चन पे। किस क्रम में सही विलोम शब्द नहीं है? तो यहाँ पे कुछ विलोम शब्द दे रखे हैं, विलोम शब्द का युग्म दे रखा है, उसमें से हमें जो ऑड वाला है जो कि अशुद्ध है वो हमें बताना है। उद्घाटन, समापन, उत्तम, अधम, इष्ट, अनिष्ट और अनुराग और दुराग। तो यहाँ पे उद्घाटन का मतलब क्या होता है? किसी चीज की शुरुआत करना, समापन मतलब कि समाप्त करना सही है, उत्तम, अधम, उत्तम मतलब बेस्ट, अधम मतलब वर्स्ट, फिर है इष्ट और अनिष्ट, ठीक है, इष्ट देवता किसी चीज का अनिष्ट हो जाना, ठीक है, खराब हो जाना। फिर है अनुराग का जो ऑप्शन डी होगा वो हमारा सही है, क्योंकि अनुराग का जो उल्टा होता है वो होता है विराग, ठीक है। तो यहाँ पे दुराग शब्द जो दे रखा है वो गलत है, यहाँ पे अनुराग का जो उल्टा होगा वो होगा विराग। फिर चलते हैं हम छठे क्वेश्चन पे। वक्र का वक्र शब्द का सही विलोम शब्द क्या है? रिजु, टेढ़ा, तिरछा या श्रुत। तो देखो वक्र, आपने गणित में अगर हिंदी मीडियम से पढ़े होंगे तो गणित में आ, पढ़ा होगा कि एक वक्र बनाओ। वक्र का मतलब होता है गोला, गोलाकार, ठीक है। अब यहाँ पे उल्टा इसका देखना है हमें, तो उल्टा क्या होगा? सीधा, ठीक है। तो ऑप्शन ए सीधा किसको हम बोलते हैं? रिजु। रिजु का मतलब होता है, गणित में भी आपने पढ़ा होगा रिजु रेखा खींचो, तो रिजु का मतलब क्या होता है? सीधा, एकदम सीधा, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो हो रिजु होगा वो हमारा सही होगा।
फिर है क्वेश्चन नंबर सेवन, पाश्चात्य का विलोम शब्द क्या होगा? प्रतीची, प्राची, पवात्र, ठीक है, या प्रत्यक्ष। तो यहाँ पे देखो पाश्चात्य संस्कृति मतलब कि क्या होता है? पश्चिमी संस्कृति। लेकिन आप यहाँ पे कहीं पूर्व नहीं दे रखा। पश्चिम का हमें पता है कि विलोम शब्द पूर्व होता है, लेकिन पूर्व जो है वो नहीं दे रखा है। उसकी जगह क्या दे रखा है? ऑप्शन सी पौवात्र जो है वो सही होगा। पौवात्र जो है इसका मतलब अगर पूर्व भी यहाँ दिया रहता तो सही होता, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे शब्द हैं नए जो आपने सुने नहीं होंगे, तो इसीलिए आ, मैंने बताया था वीडियो के शुरू में ही कि आ, जो विलोम शब्द होंगे ये आपको कुछ अलग से लगेंगे। तो ये ऑप्शन सी जो होगा हमारा सही होगा। ऑप्शन फिर आते हैं हम आठवें क्वेश्चन पे। सूक्ष्म का विलोम शब्द क्या है? अदृश्य, द्रष्टव्य, निश्चित या स्थूल। सूक्ष्म का मतलब क्या होता है? एकदम छोटा सा, ठीक है, सूक्ष्म। फिर ऑप्शन जो हमारा कौन सा सही होगा यहाँ पे? ऑप्शन डी, स्थूल। स्थूल जो है सूक्ष्म का विलोम शब्द है, तो ऑप्शन डी हमारा सही होगा। फिर आते हैं हम अपने नौवे क्वेश्चन पे। कृतज्ञ शब्द का सही विलोम शब्द क्या है? तो ये वाला शब्द जो है आपने पढ़ा होगा, ठीक है। दयालु है, उदार है, कृतघ्न है या निर्दय है। तो कृतज्ञ का मतलब क्या होता है? जो एहसान के, एहसान माने किसी चीज का, एहसानमंद हो। और कृतज्ञ, और यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन सी, कृतघ्न। कृतघ्न का मतलब होता है कि एहसान फरामोश हो, एहसान ना मानने वाला, ठीक है। तो ऑप्शन सी हमारा सही होगा। फिर आते हैं दसवें क्वेश्चन पे। अग्र का विलोम शब्द क्या होगा? अग्र का मतलब क्या होता है? आगे, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे शब्द हैं जो हमें थोड़े से चेंज करके दिए रखे हैं। तो उग्र होगा, पश्च होगा, पीछे होगा या पूर्व होगा। तो यहाँ पे देखो अगर आगे दिया रहता तो पीछे होता, लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है अग्र शब्द का, ठीक है। तो हमें यहाँ पे पश्च चुनना होगा, ठीक है। ये संस्कृत के ही शब्द हैं, तो हमें ऑप्शन बी जो होगा वो सही होगा, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, साथ साथ लाइक भी करते रहिए और एंड तक वीडियो देखें।
आस्तिक का विलोम शब्द होगा स्वास्तिक, नास्तिक, कर्मयोगी या धर्मवीर। आस्तिक का आस्तिक का मतलब क्या होता है? भगवान पर विश्वास करने वाला। और नास्तिक का मतलब क्या होता है? भगवान पर जिसका कोई विश्वास ना हो, ठीक है, भगवान को ना मानने वाला। तो यहाँ पे ऑप्शन बी नास्तिक जो होगा वो हमारा सही होगा। फिर चलते हैं हम अपने बारहवें क्वेश्चन पे। कृपण का विलोम शब्द क्या है? परोपकारी, दानी, भिखारी या स्वार्थी। तो यहाँ पे कृपण का मतलब कृपा करने वाला नहीं, कृपण का मतलब यहाँ पे तात्पर्य है कंजूस से, ठीक है, कंजूस आदमी, ठीक है, जो बिल्कुल भी पैसा खर्च ना करे। तो कंजूस का जो उल्टा होगा क्या होगा? देने वाला, और देने वाले को क्या कहते हैं हम? दानी, ठीक है। तो ऑप्शन बी हमारा वो सही होगा। फिर आते हैं हम अपने तेरहवें क्वेश्चन पे। अमृत का विलोम शब्द होगा अनुराग, अल्पायु, प्रकाश या विष। तो यहाँ पे हम जनरली ये आपने पढ़ा होगा, अमृत का जो उल्टा होता है वो क्या होता है? विष। विष का मतलब कि जहर, ठीक है। फिर आते हैं हम अपने चौदहवें क्वेश्चन पे। अनुराग का विलोम शब्द होगा। अनुराग का मतलब क्या होता है? किसी से प्रेम, कोई आ, मतलब अनुराग का मतलब होता है प्रेम। अनुराग का जो विलोम शब्द होगा विराग, अनर्थ, अराग या राग। तो हमने अभी इससे पहले पढ़ा है विराग, ठीक है। ऑप्शन ए जो होगा वो हमारा सही होगा। फिर चलते हैं हम अपने पंद्रहवें क्वेश्चन पे। आगामी का विलोम शब्द होगा पहला गत, शुरू या भूतपूर्व। तो आगामी का मतलब क्या होता है? आने वाला। अपने अनाउंसमेंट में जैसे स्टेशन पे बैठे हो गए तो सुना होगा कि आगामी ट्रेन जो है इस इस प्लेटफॉर्म पे आने वाली है, ठीक है। गत का मतलब यहाँ पे जो उल्टा होगा वो होगा गत, पीछे गया हुआ। गत वर्ष हमने ये किया था, पिछले, गत का मतलब होता है पिछला, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो होगा वो हमारा सही होगा, गत, ठीक है। गत विगत आपने पढ़ा होगा, गत वर्ष, ठीक है। गत वर्ष मतलब कि पिछले साल, आगामी मतलब आने वाला, और जो गत का मतलब होता है पीछे चला गया जो। फिर आते हैं हम अपने सोलहवें क्वेश्चन पे। अधिक का विलोम शब्द क्या होगा? न्यून, विशेष, कमी या काल।
तो अधिक किसी चीज के अधिकता, इसका जो ऑप्शन ए होगा उल्टा, ये न्यून होगा, ठीक है। न्यून मतलब कुछ भी नहीं, ठीक है। तो ऑप्शन ए हमारा सही होगा। फिर चलते हैं हम सत्रहवें क्वेश्चन पे। श्री गणेश का विलोम शब्द क्या होगा? मैं यहाँ पे ऑप्शन लिख देती हूँ। Option A Shri Radha, option B Itishri, option C विनाश, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखो श्री गणेश का मतलब क्या होता है? श्री गणेश करना मतलब कि किसी चीज की शुरुआत करना, ठीक है। अब इसका जब उल्टा करेंगे, किसी चीज का समापन मतलब कि उसको इति श्री कर देना, तो ऑप्शन बी जो होगा हमारा सही होगा, ठीक है। यहाँ पे विनाश जो है, विनाश अगर, ठीक है, विनाश का उल्टा क्या होता है? उत्पत्ति, ठीक है, उत्पन्न हुआ। और ऑप्शन जो और जो विलोम शब्द इसका हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? विनाश, किसी चीज का नष्ट हो जाना, ठीक है। यहाँ पे हमें श्री गणेश का बताना है, तो ऑप्शन बी हमारा सही होगा, इति श्री। फिर आते हैं हम अपने अठारहवें क्वेश्चन पे। आलस्य का विलोम शब्द क्या होगा? स्फूर्ति, फुर्तीला, अनालास या फुर्ती। देखो यहाँ पे अगर हमें पूछा जाता आलसी का मतलब, आलसी का विलोम शब्द क्या होगा, तो हो जाता फुर्तीला। लेकिन आलस्य क्या है यहाँ पे हमें देखना है, भाववाचक संज्ञा है, ठीक है। आलस्य मनुष्य का दुश्मन है, तो यहाँ पे भाव के बारे में बात की जा रही है, तो ऑप्शन ए जो होगा हमारा सही होगा, स्फूर्ति, ठीक है। स्फूर्ति जो होगा वो सही होगा। स्फूर्ति मतलब जिसमें कि फुर्ती हो, फुर्तीला, ठीक है। तो ऑप्शन ए हमारा सही होगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, अपेक्षा का विलोम शब्द क्या होगा? उपेक्षा, अनापेक्षित, अनुपेक्षा या उपेक्षित। तो यहाँ पे अगर अपेक्षित दिया रहता तो होता उपेक्षित, लेकिन हमें यहाँ पे अपेक्षा का विलोम शब्द बताना है। अपेक्षा का मतलब होता है किसी से एक्सपेक्टेशन करना, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो होगा हमारा उपेक्षा सही होगा, ठीक है। फिर है बीसवा क्वेश्चन, अल्पज्ञ का विलोम शब्द होगा बहुयज्ञ, न्यून, चल या अनावृष्टि। तो अल्पज्ञ का अल्प मतलब कम ज्ञान वाला, ठीक है, बहुयज्ञ मतलब बहुत ज्ञान वाला, तो ऑप्शन ए जो होगा हमारा वो सही होगा, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने बीसवें को इक्कीसवें क्वेश्चन पे। अभिज्ञ का विलोम शब्द क्या होगा?
ठीक है, सर्वज्ञ, बहुज्ञ या अनभिज्ञ या भिज्ञ। तो यहाँ पे देखने वाली बात है कि अभिज्ञ का मतलब क्या होता है? जानकार, ठीक है, जिसको हर चीज की जानकारी हो, जानकार। अब इसका उल्टा क्या होगा? जिसको किसी भी चीज की जानकारी ना हो, तो ऑप्शन सी अनभिज्ञ जो होगा वो सही होगा। अभिज्ञ का विलोम शब्द होगा अनभिज्ञ। फिर आते हैं बाईसवें क्वेश्चन पे, आर्द्र का विलोम शब्द क्या होगा? शुष्क, सूखा, तर या गर्म। तो आर्द्र, आर्द्र का मतलब क्या होता है? आर्द्रता वाले दे, जो आपने पढ़ा होगा ना, आर्द्रता वाले क्षेत्र, ठीक है, आर्द्रता का मतलब होता है मॉइस्चर, ठीक है, नमी वाले। तो नमी का जो उल्टा होता है वो क्या होगा? शुष्क, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो होगा वो हमारा सही होगा। शुष्क का मतलब क्या होता है? ड्राई। फिर आते हैं हम तेईसवें क्वेश्चन पे, ग्रस्त का विलोम शब्द क्या होगा? मुक्त, सुप्त, लुप्त या ग्रह। तो आपने पढ़ा होगा कि वह रोगग्रस्त हो गया, रोगग्रस्त। तो रोगग्रस्त का मतलब क्या होता है कि रोग से घिर गया, ठीक है। लेकिन अब हमें यहाँ पे बताना है इसका उल्टा। तो उल्टा क्या होता है इसका? वह रोग मुक्त हो गया, कहते हैं ना वो रोग से छूट गया, फ्री हो गया, रोग मुक्त, ठीक है। मुक्त मतलब फ्री हो जाना, तो ऑप्शन ए जो होगा हमारा सही होगा, मुक्त। तो ग्रस्त का जो है उल्टा क्या होगा? मुक्त। फिर आते हैं हम अपने चौबीसवें क्वेश्चन पे, अनुग्रह का विलोम शब्द क्या होगा? ग्रह, सुग्रह या विग्रह या नम्रता। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो होगा हमारा सही होगा, विग्रह जो है अनुग्रह का विलोम शब्द होगा। फिर आते हैं हम अपने पच्चीसवें क्वेश्चन पे, स्वीकीय का विलोम शब्द क्या होगा? स्वीकृत, अस्वीकृत, नारकीय या परकीय, ठीक है। स्वीकीय का मतलब क्या होता है? अपना किया गया। स्व का मतलब क्या होता है? अपना, ठीक है। और पर का मतलब क्या होता है? पराया, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरे का, ठीक है, अपना, अपना पराया आपने विलोम शब्द पढ़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे स्वीकीय जो है इसका उल्टा क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, परकिया, ठीक है।
परकीय, ठीक है, परकीय होगा यहाँ पे, ठीक है। फिर आते हैं हम अपने छब्बीसवें क्वेश्चन पे। एकाधिकार का विलोम शब्द होगा अनेकाधिकार, सर्वाधिकार, पराधिकार या परमाधिकार। पराधिकार का मतलब क्या होता है? किसी दूसरे का अधिकार। अनेकाधिकार का मतलब क्या होता है? अनेक लोगों का अधिकार। सर्वाधिकार का मतलब क्या होता है? सभी लोगों का अधिकार। और परमाधिकार का मतलब होता है किसी व्यक्ति विशेष परम अधिकार, ठीक है, कोई विशेष अधिकार लेना, ठीक है। तो यहाँ पे आ, आप सोच रहे होंगे कि एक का विलोम शब्द होता है अनेक, लेकिन देखो यहाँ पे एकाधिकार का पूछा गया है तो यहाँ पे हमें चुनना होगा ऑप्शन बी सर्वाधिकार, जिसमें सभी का अधिकार हो, ना कि अनेक लोगों का, मतलब सा, सारे ही लोग आ जाते हैं उसमें, ठीक है। तो एकाधिकार का जो उल्टा होगा वो होगा सर्वाधिकार, और अगर पूछा जाए एक का उल्टा क्या होता है, वो होता है अनेक, ठीक है। तो यहाँ पे आ, जो है आ, ध्यान रखने वाली बात है कि एकाधिकार में आपको किसको चुनना है, सर्वाधिकार को, ठीक है, ना कि अनेकाधिकार को। फिर आते हैं हम अपने सत्ताईसवें क्वेश्चन पे। अकाल का विलोम शब्द क्या होगा? बरसात, खुशहाली, काल या सुकाल। तो अकाल का मतलब क्या होता है? अकाल का मतलब होता है बुरा वक्त, ठीक है। तो यहाँ पे आ, सु का मतलब क्या होता है? जैसे पुत्र का होता है ना, सुपुत्र, तो सुकाल का मतलब होता है अच्छा समय, अच्छा काल। तो यहाँ पे अकाल जो का जो उल्टा हो जाएगा क्या होगा? ऑप्शन डी, सुकाल जो है इसका विलोम शब्द हो जाएगा। फिर आते हैं अट्ठाईसवें क्वेश्चन पे। अनैक्य का विलोम शब्द क्या होगा? एकल, ऐक्य, आदि या समान। तो देखो आपने अभी मैंने बताया एक का होता है अनेक, तो यहाँ पे आ, शब्द को आ, दूसरी भाषा में मॉडिफाई करके अनैक्य का पूछा गया है। तो अनैक्य का मतलब जो होता है वो होता है अनेक, ठीक है। तो यहाँ पे उसी से ही मिलता जुलता कौन सा शब्द है? ऐक्य। तो ऑप्शन बी जो होगा वो हमारा सही होगा, एक से मिलता जुलता ऐक्य है तो ऑप्शन बी हमारा सही होगा। फिर चलते हैं हम अपने उनतीसवें क्वेश्चन पे। अल्पसंख्यक का विलोम शब्द क्या होगा? अतिसंख्यक, बहुसंख्यक, महासंख्यक या बाहुल्य।
तो अल्पसंख्यक मतलब कि जहाँ पे आ, कम लोगों की संख्या हो, जैसे कि हम बोल सकते हैं कि आ, कश्मीर में हिंदुओं की संख्या अल्पसंख्यक है, ठीक है। या आपने पढ़ा होगा कि अल्पसंख्यकों को आरक्षण मिला, सरकार ने अल्पसंख्यकों को आरक्षण दिया नौकरी में। तो यहाँ पे अल्पसंख्यक का जो उल्टा क्या हो जाएगा? बहुसंख्यक, ठीक है, ऑप्शन बी बहुसंख्यक मतलब कि बहुत सारी संख्या वाला, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो होगा वो हमारा सही होगा। फिर चलते हैं तीसरे क्वेश्चन पे। आदि का विलोम शब्द क्या होगा? अनादि, अंत, अनंत इत, या इति। तो यहाँ पे आदि जो शब्द है उसका विलोम शब्द हो जाएगा अनादि, ठीक है। फिर चलते हैं हम अपने इकतीसवें क्वेश्चन पे। मंद का विलोम शब्द है सुस्त, द्रुत, शीघ्र या त्वरित। तो यहाँ पे मंद मतलब कि जो स्लो हो, ठीक है, हर काम को धीरे करता हो, मंद। तो मंद का जो विलोम शब्द होगा यहाँ पे होगा ऑप्शन बी द्रुत, ठीक है। फिर चलते हैं हम अपने बत्तीसवें क्वेश्चन पे। आश्रित का विलोम शब्द क्या होगा? निराश्रित, आरोह, पराश्रित या निज आश्रित, ठीक है। तो आश्रित का मतलब क्या होता है? किसी पे डिपेंड होना, ठीक है, किसी पे आश्रय लेना, ठीक है, आश्रय लेने वाले को बोलते हैं हम आश्रित। और यहाँ पे पराश्रित जो है सेम मीनिंग वाला शब्द आ गया। पराश्रित का मतलब, पर का मतलब मैंने क्या बताया अभी, दूसरा, ठीक है, दूसरे पे आश्रित, ठीक है। निज आश्रित मतलब खुद पर आश्रित होने वाला, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो होगा निराश्रित, निर, निर का मतलब किसी पे भी नहीं, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो होगा वो हमारा सही होगा। निराश्रित का मतलब होता है जो कि किसी पे भी आश्रित ना हो। फिर चलते हैं हम अपने तैंतीसवें क्वेश्चन पे। अति का विलोम शब्द क्या होगा? अनंत, अल्प, अंत या अनादि। तो यहाँ पे <clears throat> क्या होता है कि अति, किसी चीज की अति हो जाना, ठीक है, अति मतलब ज्यादा हो जाना किसी चीज का। तो यहाँ पे अति शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? अल्प। अल्प का मतलब होता है कम हो जाना, ठीक है, ज्यादा का विलोम शब्द होगा कम, ना कि अंत, ठीक है। तो ऑप्शन बी हमारा वो सही होगा। फिर आते हैं हम अपने चौंतीसवें क्वेश्चन पे, अधिकारी का विलोम शब्द क्या होगा? चपरासी, मजदूर, ऑप्शन सी अनाधिकारी या ऑप्शन डी अवनति। तो यहाँ पे देखो अवनति आपने पढ़ा होगा, अवनति किसका विलोम शब्द है? उन्नति का, ठीक है। उन्नति का मतलब होता है प्रोग्रेस करना, तो उन्नति का जो उल्टा होता है वो होता है अवनति। अब यहाँ पे अधिकारी शब्द जो है वो किसी ऑफिसर के बारे में नहीं बताया जा रहा है कि वो ऑफिसर है और ऑफिसर जो है उसका उल्टा होगा चपरासी या मजदूर, तो ये गलत होगा। अधिकारी का मतलब यहाँ पे है कि जिसके पास अधिकार हो किसी चीज का, ठीक है। तो अधिकार रखने वाला को क्या बोलेंगे? अधिकारी। तो अधिकार का जो उल्टा होता है वो क्या होता है? अनाधिकार होता है। यहाँ पे अधिका-, अधिकारी का पूछा गया है तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी अनाधिकारी जो होगा वो उसका उल्टा शब्द हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन सी हमारा सही है। फिर है पैंतीसवां क्वेश्चन, अदेय का विलोम शब्द क्या होगा? दे, दुराग्रही, प्राप्ति या आधार। तो देखियो आपने पढ़ा होगा देय, ये तुम्हारा पैसा देय है, ठीक है। देय मतलब कि देना है, ठीक है, देने वाला, ठीक है। दे का मतलब होता है देना, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा गया है अदेय, अदेय का मतलब होता है जो कि ना देने वाला, ठीक है। तो यहाँ पे उल्टा इसका क्या होगा? अदेय का उल्टा हो जाएगा ऑप्शन ए अदेय, ठीक है। तो ऑप्शन ए हमारा सही होगा। इस वीडियो को साथ के साथ लाइक करना ना भूलें, लाइक भी करते रहिए। फिर है छत्तीसवां क्वेश्चन, आग्रही का विलोम शब्द क्या होगा? दुराग्रही, तिग्रही, ब्राह्म्य या पश्च। तो यहाँ पे आग्रही का मतलब पूछना है, ठीक है, विलोम शब्द बताना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए दुराग्रही जो होगा वो इसका उल्टा हो जाएगा। फिर आते हैं हम सैंतीसवें क्वेश्चन पे, आ, आत्मा का विपरीतार्थक शब्द बताइए। अनात्मा, अनादर, अमीर या इनमें से कोई नहीं। तो अनादर शब्द हमने पढ़ा है, किसका विलोम शब्द है? आदर का। आदर मतलब कि किसी चीज की रिस्पेक्ट करना, आदर देना, ठीक है।
अब यहाँ पे पूछा है आत्मा, आत्मा शब्द आपने पढ़ा ही होगा, ठीक है। आत्मा का जो उल्टा हो जाएगा वो क्या होगा? अनात्मा, ऑप्शन ए। अगर यहाँ पे दिया रहता परमात्मा, अगर बाई चांस अगर अनात्मा ना दिया होता और दिया होता परमात्मा, ठीक है, तो वो भी आपका सही होता, ठीक है। परमात्मा जो है इसका उल्टा हो जाता है। फिर आते हैं थर्टी एट क्वेश्चन पे, ब्रह्मा का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? जीव, माया, जगत या अज्ञान। तो ब्रह्मा का मतलब पता ही है, ब्रह्मा का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे परमात्मा से मतलब है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए ईश्वर से मतलब है, ठीक है। तो ऑप्शन ए जीव हमारा क्या हो जाएगा, इसका विपरीतार्थक शब्द हो जाएगा। फिर आते हैं थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन पे, भूषण का विलोम शब्द क्या होगा? विष्णु, भूषक, दूषण या भूषा। तो भूषण का जो विपरीत शब्द होगा वो होगा दूषण, ठीक है। फिर आते हैं हम अपने चालीसवें क्वेश्चन पे, बहिरंग का विलोम शब्द होगा अतरंग, रंगारंग, जल तरंग या राग रंग। तो बहिरंग का मतलब कि बही का मतलब क्या होता है? बाहर वाला रंग, ठीक है। तो बाहर का जो उल्टा होता है वो होता है कि अंदर, ठीक है। अंतर, अंदर को हम क्या बोलेंगे? अंतरंग, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो होगा हमारा सही होगा। तो आई होप आप लोग को ये आ, वीडियो अच्छा लगा होगा। इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो मिलेंगे हम आ, दूसरे ऐसे ही वीडियो के साथ। शायद पर्यायवाची शब्द जो होंगे मैं आपको चालीस पर्यायवाची शब्द करवाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक यू सो मच।